जय हिंद दोस्तों। देखिए आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे jharkhand police के फिजिकल डेट के बारे में और इस पे क्या क्या नया नया बदलाव हो रहा है उसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो ये वीडियो jharkhand police भरने वाले तमाम विद्यार्थियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो ध्यान से देखिए और समझिए। सबसे पहले तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि अभी jharkhand police का क्या चल रहा है। तो देखिए jharkhand police physical 2024 की हम लोग बात करेंगे, ये JSSC का वैकेंसी है। सबसे पहले तो आपको हम ये बता दें कि इस पे टोटल सीट कितना 4919 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाला गया था और ये संभावित था कि उत्पाद सिपाही के बाद इसका दौड़ कंडक्ट कर लिया जाए। लेकिन दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि उत्पाद सिपाही के दौड़ में हमने 16 भाइयों को खो दिया, ठीक है। और ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, इससे स्टूडेंट को भी बहुत सारा चीज सीखने को मिला, सरकार को भी सीखने को मिला और दोबारा हम ऐसी कोई गलती ना करें जिससे हमें और ऐसी घटनाओं को देखने को मिले, ऐसी गलती दोबारा ना हो जाए। तो दोस्तों इसको लेकर के ऐसी जो मौतें हो रही है ये आगे और ना हो, इसको लेकर के अभी वर्तमान में क्या हुआ है कि jharkhand police ने क्या भेजा है, सरकार को दो प्रस्ताव भेजा है। और सरकार ने भी पहले कहा था, माननीय मुख्यमंत्री सर ने पहले भी ट्वीट करके बताया था, आप लोगों को पता होगा क्या बताया गया था कि हम पुरानी नियमावली पर समीक्षा कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी jharkhand police ने झारखंड सरकार को दो प्रस्ताव भेजा है, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखिएगा, अभी जो वर्तमान में जो प्रावधान है jharkhand police का दौड़ कितना होना है, jharkhand police का दौड़ होना है 10 किलोमीटर का दौड़ 1 घंटा टाइम पुरुष को और 5 किलोमीटर का दौड़ 40 मिनट टाइम महिलाओं को। ये दोस्तों विज्ञापन में लिखा हुआ है, ठीक है, और इसी के अनुरूप आपका दौड़ होना है। लेकिन दोस्तों अभी क्या हो रहा है कि ये जो 16 जाने गई, इससे हमें बहुत सारा चीज सीखने को मिला। सरकार इसको देखते हुए सतर्क हो गई है, ठीक है, और नहीं चाहती है कि आगे ऐसी कोई घटना हो, ठीक है, और ऐसा कोई भी नहीं चाहेगा। तो देखिए इस पे बहुत बड़ा चेंजिंग किया जा रहा है और यहाँ पर दो प्रपोजल दिया गया है, दो प्रस्ताव दिया गया है सरकार के सामने jharkhand police के द्वारा। और ये दो प्रस्ताव क्या है जरा ध्यान से सुनिएगा। पहला प्रस्ताव में कहा गया है कि 5 किलोमीटर दौड़ करवाइए पुरुष का, इनको टाइम दीजिए 30 मिनट, ठीक है। दूसरा इस पे है महिलाओं का 2.5 किलोमीटर दौड़ करवाइए, टाइम दीजिए इनको 20 मिनट। ये है पहला प्रस्ताव। दूसरा प्रस्ताव में ये कहा गया है कि 1600 मीटर, जो आर्मी का रैली वगैरह होता है ना, ऐसा ही होता है, 1600 मीटर दूरी रखिए इस पे पुरुषों के लिए, टाइम दीजिए 6 मिनट। और दूसरा है महिलाओं के लिए भी 1600 मीटर रखिए और टाइम दीजिए इनको 8 मिनट। ये दोस्तों आर्मी का रैली वगैरह में यही सिस्टम चलता है। तो दोस्तों आप जरा कमेंट करके बताइएगा कि यदि ये वाला नहीं होता है, 10 किलोमीटर का दौड़ नहीं कंडक्ट होता है, तो ये दोनों में से कौन ठो अच्छा है।
ये दोनों में से कौन सा होना चाहिए? क्या आर्मी के जैसा होना चाहिए या फिर ये 5 किलोमीटर वाला सही है? यही दो प्रस्ताव दिया गया और यही दो में से कोई एक ठो आपका रनिंग होने वाला है, ठीक है। आपको जहां तक क्या लगता है कि कौन सा होना चाहिए, आप अपना अपना फीडबैक दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो देखिए दोस्तों, इन दोनों में से किस पर मोहर लगती है या फिर सरकार की तरफ से आदेश आता है कि इसी को रखा जाए, इस पर दोस्तों अभी समीक्षा चल रहा है, इस पर बातचीत चल रही है, मीटिंग वगैरह जो भी इंटरनल काम होता है, विभागीय मामला है, ये सब चल रहा है। तो दोस्तों अभी jharkhand police ने यही दो प्रस्ताव भेजा है कि यही दो में से कोई एक दौड़ कंडक्ट करवाइए, क्योंकि इस पर संख्या बहुत ज्यादा है, 4919 वैकेंसी है। देखिए 580 के आसपास वैकेंसी था उत्पाद सिपाही में और लगभग 5-5.5 लाख स्टूडेंट दौड़ दिए, ठीक है, जिसमें से 16-17 विद्यार्थियों की जान चली गई। अब ये वाली जो वैकेंसी है इससे बहुत बड़ी वैकेंसी है, 17-18 लाख विद्यार्थी फॉर्म अप्लाई किए हैं, उसमें से लगभग 15-16 लाख का तो दौड़ लेना ही लेना होगा, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा टास्क है, बहुत बड़ी चुनौती है झारखंड सरकार के सामने, jharkhand police के सामने, ठीक है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा टास्क है जिसको कंप्लीट करवाना, और इसमें ऐसी घटनाएं ना हो इसको लेकर के सरकार बहुत सारा तरीका अपना रही है, ठीक है। तो आप कमेंट में बताइएगा कि दोनों में से कौन सा होना चाहिए। अब हम बात करेंगे कि दौड़ आखिर आपका कब होगा। तो देखिए दोस्तों, यदि ये घटना नहीं होता ना, ऐसी स्थिति यदि नहीं होती तो उत्पाद सिपाही के बाद आपका तुरंत दौड़ हो जाता, ठीक है, सब चीज उसी सेटअप में दौड़ कंडक्ट हो जाता। लेकिन दोस्तों इतनी जो जाने गई उसको लेकर झारखंड सरकार बहुत सारा यहां पर चेंजिंग करने वाली है। देखिए अभी चुनाव भी आ रहा है, आचार संहिता वगैरह भी लगने वाली है। तो देखिए दोस्तों इसका जो मीटिंग का रिजल्ट है कि आखिर क्या हुआ नहीं हुआ, जहां तक मुझे लगता है कि 1 से 2 दिन में आपको पता चल जाएगा कि आखिर किस पर मोहर लगा, इस पर मोहर लगा कि इस पर मोहर लगा, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, jharkhand police के द्वारा जो है भेज दिया जाएगा फाइनल प्रस्ताव गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग को कि हाँ इस पर प्रस्ताव मोहर लग गया। फिर उसका नोटिस जेएसएससी को जाएगा, जेएसएससी फिर उसका एडमिट कार्ड इशू करेगी, ठीक है। तो ये फाइनल पहुंचेगा जेएसएससी के पास। अभी सरकार और jharkhand police के बीच जो भी सामंजस्य वगैरह है ये सारा चीज डिस्कस हो जाएगा। इसके बाद फाइनल लेटर जाएगा जेएसएससी के पास और जेएसएससी फिर इसका फाइनल क्लियरेंस जारी करेगी कि कितना दौड़ होगा, कितना नहीं होगा, कैसे क्या होगा, क्या प्रोटोकॉल रहेगा, कब एडमिट कार्ड आएगा, ये सारा चीज बता दिया जाएगा। तो देखिए दोस्तों अब ये दौड़ आखिर कब होगा और इसका एडमिट कार्ड कब इशू किया जाएगा, तो जरा ध्यान से सुनिएगा। इसका दौड़ जो है ना दोस्तों, जहां तक मुझे लगता है कि 90% संभावना है, ठीक है, कि अक्टूबर महीने में ले ले, ठीक है, क्योंकि बाद में समय बिल्कुल भी नहीं है। यदि डिले हुआ तो ये 2025 पहुंच जाएगा, ठीक है। अभी सरकार के पास समय है कि अक्टूबर तक में रनिंग ले सकती है, यदि सरकार चाहे तो ले भी सकती है, ठीक है। और एडमिट कार्ड जहां तक मुझे लगता है पहले ये क्लियर हो जाएगा, इसके बाद आपका एडमिट कार्ड जारी कर देगा। एडमिट कार्ड जारी करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। जहां तक मुझे लगता है कि आने वाला 5 से 10 दिन में आपका एडमिट कार्ड भी रिलीज हो सकता है, ठीक है। तो ये दोस्तों अभी देखिए फाइनल किस प्रपोजल पर फाइनल डिसीजन होता है, माननीय मुख्यमंत्री सर क्या निर्णय लेते हैं। और उन्होंने पहले भी ट्वीट करके बताया ही है कि हम पुरानी नियमावली पर समीक्षा कर रहे हैं। तो देखिए ऐसा उत्पाद सिपाही जैसा इस पे ना हो जाए, इसको लेकर के सब डरा हुआ है और सब चाहता है कि शांतिपूर्वक बिना किसी कैजुअलिटी का, बिना किसी लॉस का दौड़ कंडक्ट हो जाए, विद्यार्थियों को रोजगार मिले, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ऐसी घटनाएं जो होती है वो अपने आप में बहुत बड़ी दुखद घटना है, ठीक है। तो देखिए अब किस पर मोहर लगता है ये आगे आने वाला समय में आपको पता चल जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इस पे, 2-4 दिन में ही आपको पता चल जाएगा कि किस पर मोहर लगा और क्या होगा, ठीक है। और जैसे ही एडमिट कार्ड वगैरह आएगा ना, हम आपको वीडियो बना के जानकारी दे देंगे, क्लियर है। तो अभी दोस्तों कल परसों के प्रभात खबर न्यूज़पेपर में दिया गया था इसके बारे में कि इसका प्रस्ताव भेजा गया है। हम आपको वो न्यूज़पेपर भी दिखाना चाहेंगे जिसपे ये दिया गया है, आप लोग खुद भी देख लीजिए, ज़्यादा क्लियरिटी हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए उसको हम लोग देखते हैं कि आखिर उस पर क्या बताया गया है।
तो देखिए दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि सिपाही बहाली के लिए निर्धारित दौड़ की सीमा घटेगी, ठीक है। सरकार जो है यहाँ पर दौड़ की सीमा को घटाने वाली है, इसका प्रस्ताव भी बनाया जा रहा है। तो यहाँ पर क्या लिखा है ध्यान से देखिएगा कि jharkhand police में करीब 5000 सिपाहियों यानी 4919 जो पोस्ट है ना उसी की बात हो रही है, आरक्षियों की बहाली होनी है। इसको देखते हुए पहले से दौड़ के लिए तय सीमा में बदलाव के लिए पुलिस मुख्यालय ने राज्य सरकार को 2 प्रस्ताव भेजा है, ठीक है। इस पर 2 प्रस्ताव भेजा गया है। इस पर 26 सितंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में अंतिम निर्णय लिया जा सकता है। तो दोस्तों 26 तारीख का आप मीटिंग में देखना होगा, ये मीटिंग दोस्तों हुआ कि नहीं हुआ, आखिर इसका क्या रिजल्ट आया उसके बारे में हम आपको अगला वीडियो में बताएंगे कि आखिर मीटिंग में क्या हुआ है। देखिए यहाँ पर लिख रहा है कि इस पर 26 सितंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में अंतिम निर्णय लिया जा सकता है। उत्पाद सिपाही की बहाली प्रक्रिया के लिए हुई शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान 16 अभ्यर्थियों की मौत के बाद पुलिस मुख्यालय ने यह कदम उठाया है, ठीक है। तो दोस्तों 16 भाइयों को हमने जो खोया है उसके बाद दोस्तों झारखंड सरकार ये कदम उठाने जा रही है। बता दें कि उत्पाद सिपाही की बहाली के दौरान 10 किलोमीटर की दौड़ लगाने के दौरान ही अधिकांश अभ्यर्थियों की तबीयत खराब हुआ था। तो आपको पता होगा 10 किलोमीटर दोस्तों कोई छोटा मोटा दौड़ थोड़ी है, बहुत सारे लोगों का तबीयत खराब हो गया, ठीक है, और हमने 16 भाइयों को भी खो दिया। इसको लेकर राजनीतिक दलों ने भी कई सवाल खड़े किए थे। और उल्लेखनीय है कि जुलाई में सेना में अग्निवीरों की बहाली को लेकर खेलगांव स्टेडियम में दौड़ आयोजित की गई थी, जिसमें 1.6 किलोमीटर की दौड़ लगानी होती है, जबकि jharkhand police में 10 किलोमीटर की दौड़ लगानी पड़ती है। आर्मी में दोस्तों 1600 मीटर का यहाँ पर रनिंग होता है, आपको पता होगा। देखिए यहाँ पर लिखा है कि बहाली के लिए, इस पे बताया गया है कि बहाली की दौड़ के लिए पहले से चल रहा है नियम। पुरुष अभ्यर्थियों के लिए क्या नियम है तो देख सकते हैं यहाँ पर 60 मिनट 10 किलोमीटर की दूरी तय करनी होती है, जबकि महिला के लिए 40 मिनट 5 किलोमीटर की दूरी तय करनी होती है। अब यहाँ पर जो प्रस्ताव भेजा गया है दोस्तों, पहला प्रस्ताव देखिए क्या है। पुरुष अभ्यर्थियों को 5 किलोमीटर की दौड़ 30 मिनट में पूरी करनी होगी, जबकि महिला अभ्यर्थियों को 20 मिनट में आपका 2.5 किलोमीटर का दौड़ जो है वो पूरा करना होगा। ये प्रपोजल नंबर 1 है, पहला प्रस्ताव हो गया। दूसरा प्रस्ताव की बात करेंगे, प्रस्ताव नंबर 2 क्या है तो देख सकते हैं यहाँ पर प्रस्ताव नंबर 2 में बताया गया है कि सेना की तरह यानी इंडियन आर्मी का जो रैली होता है उस पर अभ्यर्थियों को 1.6 किलोमीटर यानी 1600 मीटर का यहाँ पर दौड़ होता है, जिस पर अभ्यर्थियों को 6 मिनट का टाइम मिलता है और महिलाओं का भी 1600 मीटर का दौड़ होता है, इस पर इनको 8 मिनट का टाइम मिलता है। तो देखिए दोस्तों, अब दोनों प्रस्ताव में कौन सा प्रस्ताव पास होता है ये देखना बाकी है, तो बहुत जल्द हम इसको लेकर के एक वीडियो लेकर के आ रहे हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, हमने आपको पूरा बढ़िया से सब चीज़ क्लियर करके बता दिया। आप अपना कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपको दोनों में से कौन सा पसंद है, ये वाला होना चाहिए कि ये वाला होना चाहिए। कम से कम 1000 विद्यार्थी तो जरूर कमेंट कीजिएगा। चलिए देखते हैं कितना कमेंट आता है। उम्मीद करेंगे आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मिलता है अगली वीडियो में। जय हिंद।